गुड मॉर्निंग स्टुडिंस आज हम लोग OC का चैप्टर नंबर 8 स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है Sources of Business Finance Business अपना Finance कलेक करती है किन किन सोर्स से वो हम ये चैप्टर में समझने वाले हैं ओके देखो एक बड़े साइस का बिजनेस चलाने के लिए सिफ और पैसे लगाएंगा तो बिजनेस को पैसे कम पड़ जाते हैं एक बड़े साइस के बिजनस को चलाने के लिए बहुत पेसों की जुरुत होती है तो एक ओनर के पास या उसके तीन चाग गुरूप के पेसे को मिला के भी इतना पेसा नहीं होता है कि बिजनस अच्छे से चल सके एक business को चलाने के लिए अगर बड़े size का business है तो business को चलाने के लिए बहुत पेशो की जरुत होती है तो वो पेशे कहा से collect करता है business वो हम इस chapter में समझने वाले है बिज्नेस को पेशो की जरुत क्यों चाहिए क्योंकि एक successful business चलाने के लिए बहुत research करनी होती है रिसर्च में एम्प्रॉईस की जुरूइत होती है स्पेसिलाइजेशन की जुरूइत होती है तो बहुत सारे लोग अप्वाइनट करने होते है हर जगा पे पैसे इन्वेस्ट करना होता है फिर प्रोडक्शन, बड़ा बिजनिस है प्रोडक्शन करना होता है तो उसके लिए पैसों की जुरूत होती है तो पैसे चाहिए होते हैं और वह बहुत पैसे किसी एक के पास होना या दो-तिन जंद से मिला के बिजनेस चलाना यह impossible है तो इस chapter में क्या सीखेंगे हैं sources business अपना पैसा कहा कहा से collect करती है और business को चलाती है वो इस chapter में हम समझने वाले हैं next meaning of business finance अब यह business finance होता क्या है okay according to accounting viewpoint the term capital has narrow meaning accounting viewpoint से capital का जो मतलब है वो बहुत छोटा है from the accounting viewpoint capital means amount of cash assets and goods invested in business accounting viewpoint से capital क्या होता है capital means जितना भी amount invest किया है वो assets invest किया है वो इसे बोलते है capital accounting के viewpoint से इसे बोलते है capital पर commerce के viewpoint से capital का बहुत भाइडर meaning है अ प्ल्स क क्वाNew पॉइनिंग है capital क्या होता है Commerce के viewpoint से capital क्या है capital includes the amount invested by honor in business capital मतलब honor ने जितना business में invest किया है वो या उसने कुछ borrow किया है fund और business में invest किया है वो कुछ भी खुद के पेसे invest किये किसी से borrow करके invest किये तो हर एक चीज capital में आ जाएगी इसलिए बोले है कि commerce के viewpoint से capital का जो meaning है वो बहुत broad है बहुत wider है मैं वापस से पूरा paragraph explain करती हूँ देखो capital को दो viewpoint ने explain किया है accounting viewpoint से capital का बहुत narrow meaning है और commerce के viewpoint से capital का बहुत wider meaning है accounting viewpoint से capital क्या होता है जितना भी cash का amount invest किया है business के अंदर assets invest किया है goods invest किया है उसको बोलते है capital ओके और commerce के viewpoint से amount invest किया है borrow करके invest किया है clear हुआ देखो मैं लास्ट line read करती हूँ आप लोगों को clear हो जाएगा capital includes the amount invested by owner in business capital include करता है amount जितना ओनर ने business में invest किया है okay and the borrowed fund from different financial sources और दूसरे sources से borrow किया है business के लिए borrow किया है does in broad meaning capital means the fund raised to satisfy the various financial requirement of the business capital means fund जो business की requirement के लिए requirement को satisfy करने के लिए लाया गया है उसको बोलते capital clear हुआ capital का broad meaning क्या है capital means fund honor ने दिया है या borrow करके दिया है capital का मतलब होता है fund जो जरुवत है to satisfy the various financial requirement of the business business की जो भी financial requirement को complete करने के लिए fund की जरुवत होती है या तो वो borrow होगा या honor का होगा वो पूरे चिसको बोलेंगे capital अगर नहीं clear हुआ होगा मीनिंग आप लोग पूछ सकते हो नेक्स टॉपिक है नीड ओफ बिजनेस finance बिजनेस फाइनेंस की क्या जरुवत है बिजनेस में फाइनेंस क्यों चाहिए तो फॉर्स फॉर establishing business business को establish करने के लिए finance की जरुवत है अगर बिजनेस के पास finance होगा तो वो अपनी research कर सकेगा documents प्रिपार कर सकेगा जैसे certificate of registration बिजनेस को registered करने में भी अपने बिजनेस को registered करने में भी पैसों की जरुवत होती है fees देनी होती एक्सपर्ट को तो हर एक चीज इसके लिए business finance की जरुवत है हम यह लाइन को रीड करते हैं आप लोगों को क्लियर हो जाएगा विर्यस expenses are to be incurred to establish the business unit बहुत expenses चाहिए होते हैं business को establish करने के लिए capital is required to meet the expenditure like conducting primary and extensive research research करने के लिए पैसों की जरुवत होती है documents to prepare documents like certificate of registration अगर certificate बनाना है तो पैसों की जरुवत चाहिए होती है पैसों की जरुवत होती है fees of experts in the field of law registration fee etc मतलब एक business को establish करने में भी पैसों की जरुवत होती है हम क्या पढ़ रहे business finance की जरुवत क्यों होती है तो business finance की जरुवत होती है हमने जो business सोचा है उसको establish करने में भी पैसे की जरुवत होती है कोई भी business ऐसे ही establish नहीं करेगा research करेगा कि मेरा business कौन से area में जादा अच्छे से चल सकता है कौन से चीज का business में को करना चाहिए तो हर एक research करनी होती है तो उसके लिए पैसे चाहिए होते है documents prepare करने के लिए पैसे चाहिए होते है fees देनी होती experts को okay second है for purchase of fixed asset fixed asset purchase करने में भी पैसे चाहिए होते है the long term investment made for the asset of the business unit is called fixed asset fixed asset क्या होता है जब long term investment करते है business के assets में long term investment करते है तो one asset को बोलते है fixed asset in this type of asset frequent change is not possible और ऐसे asset में fixed asset में frequently change नहीं होता है यह हमने accounts में पढ़ा है है ना और fixed asset में long term investment करना होता है बहुत time तक के लिए investment करना होता है और बहुत जादा करना होता है तो बहुत जादा investment कैसे होगा जब company के पास पैसे हो गया long term finance in large proportion is needed for acquiring fixed asset देखो land purchase करनी हो building purchase करनी हो machinery vehicle यह सब में बहुत पैसे चाहिए होते है है ना तो यहाँ पे भी जरूरत होगी business finance की कोई भी business नहीं चल सकता है land के बीना मतलब होनी चाहिए ना कहाँ पे business करेंगे land होनी चाहिए building machinery vehicle यह सब business के पास होना चाहिए और यह business के पास कब आएगा जब business के पास business finance होगा ओके third है for current assets business finance की जुरूरत होती है current assets के लिए भी देखो working capital अब यह working capital क्या होता है capital जो रोज रोज चाहिए होता है एक business के पास खुद के पास cash भी होना चाहिए कि वो अगर रोज रोज के कुछ expenses हो रहे हो तो उसको fulfill कर सके अब सब पैसा बैंक में होगा long term के लिए होगा तो अगर रोज रोज के कुछ expenses हो रहे होगे business में तो कैसे complete कर सकेंगे उसको कैसे fulfill कर सकेंगे तो working capital means cash जो business अपने पास रखती है रोज रोज के expenses के लिए तो working capital की working capital की ज़रुएत है daily activities को smoothly complete करने के लिए ओके और working capital कहा से आएगा working capital वो पैसे हम कहा से रखेंगे रोज रोज के पैसे खासे रखेंगे तो business finance रखेंगे अगर business के पास finance होगा तो वो अपना working capital रख सकती है कि business की activity अच्छे से चले working capital is needed for the purchase of raw material raw material purchase करना है तो working capital की ज़रुएत है salary pay करना है working capital की ज़रुएत है wages pay करना है to make payment for services assisting trade and to invest in the stock of finished goods तो यह business की चोटी मोटी चीजों के लिए अलग से cash रखा जाता है तो उसको बोलते है working capital और यह working capital कहा से आएगा तो business finance आएगा okay fourth है for modernization and expansion of business business को बड़ा करने के लिए पैसों की ज़रुएत होती है business को modern बनाने के लिए पैसों की ज़रुएत होती है capital is required in large proportion देखो जादा capital चाहिए बहुत जादा capital चाहिए due to new invention science इतना आगे बढ़ रहा है कि कुछ-कुछ time में ही नया-नय invention आ रहा है तो वो invention को कब business use कर सकेगा जब उसके पास finance होगा तो capital is required in large proportion बहुत capital चाहिए अगर कुछ नया invention आ जाता है या फिर business को modern करना होता है modernization for modernization, expansion and to adopt new production technology नया production technology adopt करना है business को expand करना है तो business को बहुत पेशों की ज़रुद होती है तो यह पेशों की ज़रुद कभी fulfill होगी जब business के पास finance होगा हम study करना कि business में finance की क्या ज़रुद है तो business में finance की इन चीजों के वजह से business में finance की ज़रुद है कि उसको expansion करना होता है तो finance चाहिए उसको modernization के लिए finance चाहिए फिफ्थ है for accidental requirement there are many internal and external factors which affect the business unit due to which requirement of capital arises to meet the factor like employee strike, changes in government policy, trade cycle, natural disaster etc बहुत से internal external factors होते हैं जो business को affect करते है due to which requirement of capital arise to meet इसलिए capital की ज़रुद होती है अगर employee strike पे बैढ़ गए पेशों की ज़रुद चाहिए ही अगर government ने policy change कर दी है trade cycle में change आया है या कुछ disaster हो गया तो हर एक चीज के लिए ओके हर एक चीज के लिए पेशों की ज़रुद होती है तो आप लोगों को clear हुआ need of business finance business finance की क्यों ज़रुद होती है यह five captions अच्छे से समझ लेना अगर नहीं समझ में आता है तो पूछना next importance of finance in business firm finance business में होने से sufficient finance business में होने से business को क्या-क्या फाइदे हो सकते है वो हम यह topic में समझेंगे और अगर sufficient finance नहीं होगा business में तो क्या-क्या problems आ सकती है वो भी हम यह topic में समझने वाले हैं तो finance is such an access around which all financial activity rotate capital can be compared with the human blood the importance of blood in human body is almost equal to the importance of capital in business unit क्या बोर यहापे capital को compare किया है human के blood से जैसे human के body में blood का होना जरूरी है अगर एक human के body में blood नहीं होगा या blood की कमी हो जाएगी तो उसका survive करना वो human being का survive करना मुश्किल है है ना उसी तरीके से अगर business में finance कम हो जाएगा तो business का survive करना भी मुश्किल है तो capital को किस से compare किया है capital को human के blood से compare किया है human body में जितना blood important होता है उतना ही business में finance important होता है To run all activities of business on time a proper financial system is inevitable business की हर एक activity को अच्छे से complete करने के लिए time पे complete करने के लिए proper finance का होना जरूरी है देखो कुछ भी purchase करना है तो हमें finance चाहिए अगर creditor को pay करना है तो finance चाहिए अगर पैसे ही नहीं होगे तो purchase कैसे करेगे production कैसे होगा creditor को pay कैसे करेगे तो finance का होना जरूरी है अगर finance नहीं होगा तो business survive नहीं कर सकेगा without capital transaction of business unit is impossible amount of finance is limited and the alternative use are many therefore the use of funds should be done optimally क्या बोर रही है बिजनेस में finance कम होता है पर उसके related activities बहुत जादा होती है तो जुतना भी finance है उसको अच्छे से utilize कना चाहिए कहा पर भी waste नहीं होना चाहिए वो due to non availability of sufficient fund अगर business में sufficient fund नहीं होगा तो business has to face many difficulties अगर business के पास sufficient fund नहीं होगा तो business को बहुत सारे difficulties face करनी पड़ेगी जैसे कि credit worthiness of business unit is affected if there is delay in making payment to creditors देखो creditors business की liability होती है अगर business ने कुछ उधार में purchase किया है और टाइम पे payment नहीं करेगा creditor को तो क्या creditor दूसरे बार उधारी में बेचेगा हमें? नहीं है ना? अगर हमने creditor से कुछ उधार में purchase किया है तो business के responsibility होती है कि time पे उसको pay करे अगर उसको time पे पेशा नहीं मिलेगा creditor को तो creditor next time हमें कुछ purchase नहीं करेगा clear है? sometime the firm has to ignore the opportunity of high profit investment कभी कबार capital कम होने से ऐसा भी होता है कि profit investment opportunity को ignore करना पड़ता है investment कब होगा? जब saving होगी saving कब होगी? जब पैसा होगा? है ना? तो investment opportunity को भी ignore करना पड़ता है क्योंकि sufficient fund अवेलेबल नहीं होता overlook the advantages of cash discount company को cash discount कब मिलेगा? जब वो उसकी date पे pay कर सकेगा है ना? cash discount कब मिलता है? जब हम time पे pay करते है मतलब seller ने जो date बताई होती है वो date पे अगर business पैसे pay कर सकते है तो उनको cash discount मिलेगा पर अगर पैसे ही नहीं होगे तो वो time पे पे ही नहीं कर सकेंगे और पे नहीं कर सकेंगे तो cash discount मिलेगा नहीं ओके? face difficulty in timely purchase of raw material raw material purchase करने में भी difficulties आएगी तो आप लोगों को clear हुआ business में finance का होना बहुत ज़रूरी है capital को compare किया है human के blood से human के body में जितना blood important है उतना ही business में finance important है clear हुआ? next है honors funds कितने type के honors fund है यहाँ पे हम वो समझने वाले है अभी हम यह format देख लेते है उसके बाद एक एको detail में study करेंगे तो कितने type के honors fund है equity share एक type का honor fund है preference share, retain profit इन में भी type दिया है अभी इन सब को हम detail में समझने वाले है equity share equity share क्या होता है तो meaning पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देती हूँ एक business को पास एक company के पास business करने के लिए बहुत पेसों की जरुत होती है तो उतना पेसा एक person के पास होना या दो-तीन चंद से मिला के business को चलाना possible नहीं होता है तो share एक document होता है equity share एक document होता है जो company या business इशू करती है public को एक document होता है वो company इशू करती है public को और public क्या करते है उसके बदले company को पेसे देता है क्लियर हुआ equity share एक document होता है जो company इशू करती है मतलब company public को देती है ये document public को देती है और public क्या करता है उसके बदले पेसे इन्वेस्ट करता है public क्या करता है company में पेसे इन्वेस्ट करता है तो equity share के एक document है जो company public को देती है वो document के बदले पब्लिक क्या करते हैं, कमपनी में पैसे इन्वेस्ट करते हैं, पब्लिक कमपनी में पैसे क्यों इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि उनको डिविडेंट मिलता है, क्लियर हुआ डिविडेंट क्या होता है, एक्स्ट्रा पैसे, जितने पैसे इन्वेस्ट किये हैं, उस पे कमपन के अंदर invest करता है, okay, equity share भी एक document है, preference share भी एक document है, पर equity share में और preference share में क्या फर्क है, वो हम पढ़ने वाले हैं, okay, तो first हमारा equity share, the shares having last right to receive dividend as well as capital as compared to preference share are known as equity share, equity shares कौन से shares होते हैं, देखो, अगर company ने profit earn किया है, तो वो profit में से सबसे पहला dividend जाता है preference shareholder को, okay, सबसे पहला dividend जाता है preference shareholder को, preference को pay करने के बाद last में, last में equity shareholder को मिलता है, तो the share having last right, equity share क्या है, equity share वो share है, जिसके पास last right है, last हक है कि उसको dividend मिले, उसको capital मिले, सबको pay करने के बाद last में किसको मिलता है, equity shares holder को मिलता है, clear है, equity share एक document है, और जिसके भी पास equity share है, उसको बोलते है shareholder, equity shareholder, अगर मेरे पास equity share वाला document है, तो में को बोलेंगे equity shareholder, clear हुआ, एक और बार बताती हूँ, equity share means वो document जिसके भी पास होगा, उसको last right मिलेगी, dividend collect करने की, सबको pay करने के बाद, अगर पैसा बचता है, तो equity shareholder को dividend मिलता है, ओके, capital भी सबको pay करने के बाद मिलता है, clear हुआ, अभी characteristics, हम लोग और समझ सकेंगे equity shares को इन characteristics है, अगर किसी को भी doubt होगा equity share क्या है समझने में, तो आप लोग पूछ लेना, फिर्स है true owners, this type of shareholder are called true honor of company, equity shareholder को company के true honor बोले जाते है उनलोग, ओके, and faithful companion, companion means साथी, because they take more risk than preference shareholder, क्यूँ उनको true honor बोले जाते है और faithful साथी बोले जाते है, क्यूँकि equity shareholder बहुत जादा risk लेते है, compare to preference shareholder, company जितना भी profit अन करेगी, तो सबसे पहले preference shareholder को देती है, फिर अगर पैसा बचता है, तो equity shareholder को मिलता है, तो clear हुआ, तो सबसे दाद risk कौन लेता है, equity shareholder बहुत risk लेता है, preference shareholder के compare में, इसलिए उनको true honor बोला जाता है, और faithful companion, right to vote, equity shareholder, equity shareholder, यहाँ पर लिखना है, equity shareholder have right to cast vote as per shares held by them, equity shareholder के पास vote करने की right होती है, एक इनसान के पास जितने shares है, उतनी उसके पास voting right होती है, company में कोई भी meeting होती होगी, या कुछ भी select करना होगा, तो equity shareholder को right होती है, कि वो अपना vote रख सक है, third है rate of dividend, for such shareholder, the dividend and rate of dividend is not fixed, क्या बोर रहे है, equity shareholder के लिए dividend का जो rate होता है, वो fixed नहीं होता है, हमने पढ़ा है न, यहाँ पर meaning में कि profit अनकरती है company, तो सबसे पहला वो किसको देती है, preference shareholder को देती है, फिर अगर पैसे बच जाते है, तो उनलोग equity shareholder को देती है, अगर company ने जादा profit earn किया है, तो जादा dividend मिलेगा equity shareholder को, अगर company ने कम profit earn किया है, तो कम profit मिलेगा equity shareholder को, अगर company ने profit अन ही नहीं किया, profit ही नहीं हुआ है ये साल, तो dividend नहीं भी मिलेगा equity shareholder को, तो equity shareholder को जो dividend पे करता है, उसका rate fix नहीं होता है, ओके, next है profit related, dividend receivable to such shareholder is related with profit, equity shareholder को जो dividend मिलता है, वो profit से related है, क्यों profit से related है, क्योंकि dividend will increase, decrease with profit, company का जितना profit होता है, उसके according equity shareholder को dividend मिलता है, अगर company ने जादा profit अन किया है, तो equity shareholder को जादा dividend मिलेगा, अगर company ने कम profit अन किया है, तो equity shareholder को कम dividend मिलेगा, तो equity shareholder का जो dividend पे करते है, equity shareholder को जो dividend मिलने वाला है, वो किस से related होता है, profit से related होता है, जिस तरीके का profit, उस तरीके का dividend मिलता है, जर्नल मीटिंग, इक्विटी shareholder के पास राइट है, कि वो जर्नल मीटिंग अटैन कर सके, वोट कर सके, और इलेक्ट दाइरेक्टर को इलेक्ट कर सके, इक्विटी shareholder के पास क्या राइट है, कि वो जर्नल मीटिंग अटैन कर सके, वोट कर सके, और डाइरेक्टर को इलेक्ट कर सके, रीपेमेंट ऑफ कापिटल, जर्नली, दे शेर कापिटल इस नॉट रिपेट दूरिंग दा एक्जिस्टेंस अफ कमपनी, इक्विटी shareholder को उनका पैसा नहीं मिलता है जब तक कमपनी चल रही है, क्लियर हुआ क्या बोल रहे हाप है equity shareholder को जब तक company चल रही होती है तब तक उनका पैसा नहीं मिलता है company बंध होने के बाद मिलता है जब तक company exists है तब तक तो उनको उन्नोंने जो invest किया है वो पैसा नहीं मिलने वाला है मैं line rate करती हूँ आप लोग एक बार अच्छा से देखनो Generally, the share capital is not repaid during the existence of company Seventh, Dissolution Dissolution को liquidation भी बोलते है Dissolution मतलब company बंद हो जाना क्या हो जाना? Company बंद हो जाना Dissolution को liquidation भी बोलते है और Dissolution क्या होता है? Company बंद हो जाना At the time of liquidation After the repayment of capital to preference shareholder Capital is repaid to equity shareholder If surplus funds are available क्या बोल रहाँ पे? Liquidation के time पे मतलब जब company बंद होती है तो सबसे पहले capital preference shareholder को पे किया जाता है Preference shareholder को पे करने के बाद Equity shareholder को पे किया जाता है वो भी कब पे करते equity shareholder को जब भी कुछ surplus हुआ हो मतलब company के पास अगर कुछ fund बचा है तो equity shareholder को मिलेगा ने तो नहीं मिलेगा Clear हुआ? 8. Shares of qualification If there is a provision in the memorandum and director have given consent to become the elected director of company Then that share is considered as share of qualification अगर memorandum of association के provision में है और director have given consent to become the elected director अगर डारेक्टर ने consent दिया है कि वो elected director बन सकता है company का तो उसके share को क्या consider किया जाता है? 9. Share of qualification 9. Capital benefits This shareholder receive various benefits Equity shareholder को बहुत सारे benefits मिलते हैं जैसे right share, bonus share, benefit arising due to increase in share price in market, etc. called capital benefits Equity shareholder को ये सब टाइब के benefits मिलते हैं Right share क्या होता है, bonus share क्या होता है ये हम आगे और detail में समझेंगे तो ये सब उसको benefit मिलता है और जब share की price increase होती है ये भी फाइदा होता है equity shareholder के लिए और इन सब benefits को बोलते हैं capital benefit 10th है registration of share This type of share are registered in recognized stock exchange market So purchase and sale of share at market price can be done Equity shares को registered किया जाता है share market के अंदर तो जब purchase या sale करना होगा equity share का तो बहुत easily हो जाता है market price में आप लोग ये सब को read करना और कुछ नहीं समझ में आया होगा तो पूछना Next है types of equity share कितने type के equity share है तो यहाँ पे तीन type के equity share है First है ordinary equity share This share are very important for the company Ordinary equity share बहुत important होता है company के लिए Company which raise share capital It is compulsory to issue equity shares जो भी company अगर issue करना चाती है shares Shares issue करना चाती है तो इसको compulsory पहले equity share issue करना पड़ेगा Equity shareholder को company के true honor बोले जाते है क्योंकि वो सबसे जादा risk bear करते है कैसा risk bear करते है तो उनको equity shareholder को कही बार इतना ऐसा हो जाता है कि उनको dividend ही नहीं मिलता है और अगर dividend मिल भी रहा होता है तो उसका कोई fixed amount नहीं होता है या fixed percentage नहीं होता है कि 10,000 आपको dividend मिल ही जाएगा एसा नहीं होता है कभी कबाद dividend मिलता है कभी कबाद dividend नहीं भी मिलता है तो बहुत जादा risk bear करना होता है equity shareholder को इसलिए equity shareholder को real honor, true honor बोले जाते company के अगर company insolvent हो जाती है insolvent means कंगाल अगर company कंगाल हो जाती है और वो liquidation process कर रही होती है liquidation process मिन्स हमने पढ़ा है बंद करना liquidation मिन्स company को बंद करना अगर company insolvent कंगाल हो जाती है और वो बंद कर रही है तो सबसे पहले वो अपने assets को बेचेगी company अपने assets को बेचेगी और assets बेचने के बाद जो भी पैसा आएगा उससे बाकी सब को पे करेंगी अगर last में कुछ पैसा बच जाता है तो equity shareholder को मिलेगा ने तो नहीं मिलेगा promoter promoter कौन होता है जिसके mind में company open करने का idea आता है तो promoter equity share क्यों issue करता है क्योंकि उसको company में capital बढ़ाना होता है है ना अगर company में capital नहीं होगा business में capital नहीं होगा तो business अच्छे से survive नहीं कर सकेगा तो promoter equity share क्यों issue करता है क्योंकि उसको capital बढ़ाना होता है short term requirement हो medium term requirement हो या long term capital requirement हो यह हर requirement को कौन पूरी करता है equity share से पूरी हो जाती है to raise large capital the company divides the capital in small parts देखो बहुत capital बढ़ाने के लिए company ने इन capital को छोटे part में divide कर दिया है वो छोटे part को बोलते है shares ओके large capital को divide कर दिया है small part में और वो small part को बोलते है share और जो share को purchase करता है उसे बोलते है share holder next है sweat equity share company allows share to its director person working in company who possess special knowledge and to employ at discount or without consideration of cash such share are called sweat equity shares sweat equity shares क्या होता है sweat equity share means वो share जो company director को देती है person को देती है जिसके पास special knowledge है या वो employee को देती है जो discount में काम कर रहा है या वो employee को देती है जो cash में काम नहीं कर रहा है मतलब जो काम कर रहा है और वो cash नहीं चाहता है तो इसको sweat equity share देती है clear हुआ sweat equity share क्या होता है sweat equity share वो share होता है जो director को मिलता है person को मिलता है कौनसे person को मिलता है कौनसे director को मिलता है जिनके पास specialized knowledge हो जो discount में काम करे जो cash के बदले काम नहीं करे clear हुआ third है other equity shares other equity share are of two type दो ताइप के दुसरे equity shares है, equity share with voting right, वो equity share जिनके पास voting right है, equity share with different right in relation of dividend and having voting right और वो equity share जिनके पास different rights है, dividend को related, dividend की related different rights है और उनके पास voting rights भी है, clear हुआ, यहाँ पे हमने equity share का topic clear कर लिया है, हमने समझ लिया है, अगर इसमें नहीं समझ मैंगा कुछ तो पूछ लेना, इसके बाद हम करेंगे preference share